अगला कुश्चन नमबर 14 है, कुश्चन नमबर क्या 14, ये भी ग्राफ का कुश्चन है, अभी अच्छे हो, पूछा भी गया है, ध्यान से देखो, अब वाइब वाक इस्ट वर्ड, ठिक ध्यान से देखो, इस्ट वर्ड, एलॉंग ए स्ट्रीट इन फ्रेंट आफ इस हाउस and the graph, his position from home is sown, मतलब ये सब कुश दिया है, average speed of the whole interval आपको बताना है, ये ग्राफ दिया हुआ है, इस ग्राफ के basis पे आपको average speed बताना है, तो basic पे जाओ, average speed क्या होती है, बच्छों, total distance upon total time, total time अगर आप दियान से देखो, तो आपका 20 minutes का है, ठीक, आपको सिर्फ total distance लिख लिए, 20 minutes का time है, लिख लिए, अब देखो, ये position, position मतलब ये x है, ठीक, तो देखो, ये क्या है, x है, ये 40 meter, 20 meter, 0 meter, तो अगर हम लोग a से b तक गए, a से b तक गए, तो कितना meter travel हुआ बच्छों, 40 meter, कितना meter travel करे, 40 meter, देखो, a से b तक हमतलब इस कलम कहा गए, 40 meter, ठीक, तो total journey कैसे लिखो, कि इसको part में divide करो, तो मेरी बात मालो, तो इसको part में क्या करो, divide करो, ठीक, एक दूसरी color लेते हैं, इसको माल लो, a, ये b, ये c, ये ये d माल लो, और ये e, और ये f, ऐसा है, distance लेना है, distance ये याद रखेगा, तो हम distance कैसे लिखेंगे, a, b की distance, ठीक, b, c की distance, और c, d की distance, और d, e की distance, और कितना, e, f की distance, ये होगा कि ने, ये पूरा, अब देखो, a से b तक हम कितना चले, 40, a से b तक हम कितना चले, 40, अब देखे, b से c तक हम rest पे हैं, b से c तक हम क्या हैं, rest पे, देखे, 40 तो है, b पर भी 40 है, और c पर भी 40 है, इसका मतलब हम rest पे हैं, दूसरी जर्णी हमारी क्या, rest मतलब 0 है, फिर हम कितना, मतलब कितना और चले, c से d, हम भर की और वापस गये, 40 km दूर तक गये और 40 km से घर आये, ठिक, फिर कितना और चले 20, कितना हो जाएगा 20 plus 20, और total time कितना है 20, 40 और 40 कितना हो जाएगा बच्चों, 80, 80 और 20 100 हो जाएगा, और ये आ जाएगा 120 divided by 20, 00 कटा, कितना आ जाएगा 6, कितना हैगा 6 minute, meter per minute,